हाँ भाई, कौन सी गाड़ी ले रहा है? अच्छा टाटा नेक्सॉन। क्यों? सेफ्टी। ओ हो हो, सो नया फैक्टर आ रहा है अभी ये डिसीजन मेकिंग में, क्योंकि पहले तो हम सिर्फ यही बात करते थे कि भाई कितना देती है और उस हिसाब से सारी चीजें चलती थी। सो ओके, सो टाटा की गाड़ी ले रहा है मतलब तू, और इस ये साल तो बढ़िया भी लग रहा है टाटा को। सो देखते हैं आज टाटा का एक छोटा सा एनालिसिस मैं प्रेजेंट करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे। चल बाद में बात करते हैं। सो देखा दोस्तों आपने, मेरा एक दोस्त जो मारुति का डाई हार्ट फैन था, वो अभी सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा है। सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू मतलब अभी ये जो स्टार रेटिंग्स वगैरह आ रही है कि भाई अगर आपका एक्सीडेंट हो जाता है तो आपकी गाड़ी कितनी सेफ है, और उसमें टाटा की गाड़ियां बहुत ज्यादा सेफ नजर आ रही है। स्पेसिफिकली अगर नेक्सॉन अल्ट्रॉज की हम बात करते हैं तो वो गाड़ियां बहुत ज्यादा सेफ नजर आ रही है compare to the old vehicles जो पॉपुलर थी, old popular vehicles. I am not saying old vehicles, old popular vehicles. तो अभी ये ट्रेंड चेंज होता हुआ नजर आ रहा है। तो आज एक छोटा सा एनालिसिस Tata Motors का आप लोगों के सामने प्रेजेंट करने की कोशिश मैं करने वाला हूं। मैं आशा करता हूं कि आपको ये एनालिसिस अच्छा लगेगा, और अगर आपको ये एनालिसिस अच्छा लगेगा तो जरूर हमारी वेबसाइट InvestYadnya डॉट इन को विजिट कीजिएगा and you can consider our research products over there. हम बहुत ज्यादा हमारी मेहनत यहाँ पे लगाते हैं, तो हम आशा करते हैं कि आप उसे अप्रिशिएट करोगे through being our long term subscribers. So Tata Motors, तो सारे सही टर्न्स अभी Tata Motors लेता हुआ नजर आ रहा है। स्पेसिफिकली अगर हम पैसेंजर व्हीकल्स, यूटिलिटी व्हीकल्स की हम बात करते हैं, सो उस हिसाब से। So overall India's auto industry is looking down by 20% in FY21. Obviously we have gone through a pandemic, वहां पे एक्सपेक्टेड था कि ऑटो इंडस्ट्री पे बहुत ज्यादा इंपैक्ट होगा, बट Tata Motors के लिए ये होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। FY21 ये जो साल है Tata Motors के लिए अभी तक का अगर मैं देखता हूं, यानी कि नवंबर 2020 तक का जो डेटा हमारे सामने आया है, वहां पे Tata Motors के जो टोटल सेल्स है वो 15% से अप है, 15% से up compare to the last year same, अगर हम पूरा एक पीरियड देखते हैं तो। और इसमें हमने ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट दो मंथ का कंप्लीट लॉकडाउन देखा है, जहां पे सेल होने का कोई पॉइंट ही नहीं था। बट अभी scenarios are getting changed and that's what we are looking at this. तो यहाँ पे 15% का ये जो ग्रोथ आया है ये किसकी वजह से आया है? तो यहाँ कुछ पॉपुलर व्हीकल्स है Tata Motors के जिन्होंने बहुत ज्यादा हेल्प की है Tata Motors की पैसेंजर व्हीकल्स में, यूटिलिटी व्हीकल्स में सेल, uh, सेल में। सो टॉप परफॉर्मिंग अगर व्हीकल्स हम यूटिलिटी व्हीकल्स में बात करते हैं तो एक है नेक्सॉन और दूसरा है हैरियर। दोनों को बहुत ही जबरदस्त रिस्पांस कस्टमर्स की तरफ से आता हुआ नजर आ रहा है।
दूसरे दो व्हीकल्स जो है वो हैचबैक कैटेगरी में आते हैं, एक है टियागो एंड दूसरा है अल्ट्रॉस। आईपीएल आप लोगों ने देखा होगा, आईपीएल में बहुत ही बढ़िया तरीके से एडवर्टीजमेंट हुई थी अल्ट्रॉस की और वो एक बहुत ही पॉजिटिव इंपैक्ट सेल पे होता हुआ नजर आ रहा है अल्ट्रॉस की। और अभी जिस तरीके की बुकिंग्स है, पेंडिंग बुकिंग्स है Tata Motors के पास, वहां पे around thirty to thirty five thousand bookings pending है, जिसमें majority of the bookings are Altroz, Tiago and Nexon. तो यहाँ पे ये बहुत ही सही तरीके से ये सारी चीजें चलती हुई नजर आ रही है। अगर मैं लास्ट तीन मंथ्स की बात करता हूं, कंसेक्यूटिव तीन मंथ्स, कंसेक्यूटिव तीन मंथ्स में यहाँ पे twenty thousand plus units every month, every month Tata Motors ने यहाँ पे बेचे हैं। And what they are targeting in the quarter four of F Y twenty one या फिर quarter one of calendar year twenty one, two thousand twenty one, यहाँ around twenty five thousand plus units per month they are trying to sell in next three months time. So this is quite ambitious, but it, they can achieve. Looks like कि ये जिस तरीके से सिनेरियो चल रहा है, I think they can achieve. And, uh, one should have these kind of ambitious targets when you have seen a very bad phase of, uh, sales, specifically last तीन चार सालों में हमने देखा है। बट यहाँ पे सारी चीजें चेंज होती हुई नजर आ रही है Tata Motors के लिए, और यही वो एक चीज है जो एक पॉजिटिव मोमेंटम बिल्ड हो रहा है इंडियन बिजनेस के लिए। Even the positive sentiment is getting built for the Jaguar Land Rover JLR जिसे हम कहते हैं, वहां पे भी वो होता हुआ नजर आ रहा है। दो सस्टेनेबिलिटी कितनी होगी, क्या होगी, we do not know, and that's why the problem comes into mind कि भाई क्या एग्जैक्टली क्या होगा। बट uh, कुछ अच्छी चीजें हो रही है तो I think we should highlight on that's what. अगर आप एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हो Tata Motors के तो these things should be, you should know these things. Then और एक एम्बिशियस टारगेट कंपनी लेती हुई नजर आ रही है और वो है F Y twenty two, financial year twenty two, यानी कि फर्स्ट अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से लेकर थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च टू थाउजेंड ट्वेंटी तक, ट्वेंटी टू तक, जो टारगेट कंपनी ने लिया है पर मंथ का वो है forty thousand units, forty thousand plus units per month वो सेल करना चाहते हैं। अब ये चार जो ब्रांड्स है, नेक्सॉन हुआ, हैरियर हुआ, अल्ट्रॉज हुआ या फिर टियागो हुआ, इसके अलावा दो और जो वे, मतलब ब्रांड्स ये लॉन्च कर सकते हैं, व्हीकल्स ये लॉन्च कर सकते हैं। एक है माइक्रो एसयूवी हॉर्नबिल एंड दूसरा है top of the line SUV, वो है ग्रेविटास। तो ये दो व्हीकल्स भी आने वाले हैं in F Y twenty two and that's what the company is expecting कि यहां से ये जो ट्वेंटी थाउजेंड का हम पर मंथ का रन रेट ले, ले चुके हैं, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड हम टारगेट कर रहे हैं in the last quarter of F Y twenty one and F Y twenty two they are targeting forty thousand plus units per month. So these are all quite ambitious targets the company is setting up. Obviously अगर ये टारगेट्स अचीव कर पाएगी कंपनी सो फिर रिजल्ट्स भी काफी अच्छे हो सकते हैं कंपनी के, एंड that's what That is what the market has already started discounting, and that's why we have seen a run up in the stock price of this particular company. दो आप बोल सकते हो कि अरे क्या बात हुई, आपने तो रैली होने के बाद ये सारी बातें की है, बट अगर ये रन रेट्स ये अचीव कर पाएंगे then the next momentum can continue. फिर वो टारगेट्स जो है, जो थॉट प्रोसेस है कंपनी की, भाई अगर बाकी कंपनीज एक लाख के ऊपर, मतलब मारुति जैसी कंपनी एक लाख के ऊपर गाड़ियां बेच सकती है पर मंथ, तो फिर Tata Motors as a company क्यों वो चीज नहीं कर सकती। सो ये सारी चीजें फैक्टर इन करना होना शुरू हो सकती है आने वाले समय में। सो दैट्स व्हाट अगर सो डोंट थिंक यार ये रैली मिस हो गई तो खत्म हो गया, Tata Motors में कुछ नहीं हो सकता। Though I am not directly suggesting you to go and invest, but you need to watch if you are a share holder, if you are an investor, तो कैसे चीजें चेंज हो सकती है कंपनीज के साथ या फिर नहीं भी हो सकती है। आई एम नॉट सेइंग कि नहीं होने ही वाली है और आपने तो इन्वेस्ट करना ही चाहिए, but as a investor, as a share holder, you should be able to analyse these things. So that is very important. अगर करंट ऑर्डर बुक जैसे हमने बात की है अराउंड थर्टी थर्टी फाइव थाउजेंड की ऑर्डर बुक इनके पास पेंडिंग है, सो इट मींस कि वन वन एंड हाफ मंथ्स का जो रन रेट ये टारगेट कर रहे हैं वो तो ऑलरेडी उनके पास ऑर्डर बुक में ही है, तो वो डिलीवरी करते जाएंगे और नई डिलीवरीज आती जाएंगी, तो definitely it will be a very good thing. Another reason है कि ये सेल इतना क्यों ज्यादा नजर आ रहा है, एक है पेंटअप डिमांड एंड जो पर्सनल मोबिलिटी की चॉइस सामने आती हुई नजर आ रही है। ये दोनों फैक्टर्स बहुत ही बढ़िया तरीके से प्ले आउट हो रहे हैं Tata Motors के लिए। और रिसेंट टाइम्स में जिस तरीके से मीडिया ने भी ये कवर किया है, पहले कैसा एवरेज कितना देती है, इकोनॉमी कितनी है, and all those things were the on the mindset of the customers, the buyers, but now the safety factor is also that much important, and that's why ये जो रेटिंग्स आ रही है, five star rating, four star rating, three star rating, वहां पे आई थिंक Tata Motors और महिंद्रा एंड महिंद्रा की गाड़ियां बहुत ही बढ़िया तरीके से प्लेस प्लेस नजर आ रही है, टॉप परफॉर्मिंग नजर आती है वहां पे। So that is also one factor. So अभी जैसे हमने बात की थी थोड़ी देर पहले कि करंटली ये साल में FY21 में इन्होंने 15% का ग्रोथ लिया है, लास्ट ईयर का सेम पीरियड अगर हम लेते हैं तो एग्जैक्ट व्हीकल्स कितने सेल किए हैं टिल डेट नवंबर 2020, मतलब ये फाइनेंशियल ईयर में, सो वो आंकड़ा है 1.13 लाख, 1.13 लाख व्हीकल्स दे हैव सोल्ड। और जैसे हमने बोला था what the company is targeting, company is targeting 25,000 plus uh, units per month. So अगर चार महीने का भी हम रन रेट लेते हैं तो we will not be surprised कि अगर ये पर्टिकुलर नंबर अचीव कर पाएंगे तो मोर देन 2 लाख व्हीकल्स ये सेल कर पाएंगे, and the growth rate would be between 30 to 40% compare to FY20। But initial target जो कंपनी ने अभी रखा हुआ है, जो ओवरऑल ब्रॉड बेस्ड टारगेट है, वो टारगेट है अराउंड 2 लाख व्हीकल्स। सो 2 लाख व्हीकल्स अगर वो कर पाते हैं तो I think that would be quite phenomenal. अगर 1.75 लाख व्हीकल भी ये फाइनेंशियल ईयर में सेल होते हैं तो भी ये जो आंकड़ा होगा ग्रोथ का वो 25% का होगा। So what they want to achieve is the growth between 30 to 40% for the financial year 21। So let us see कि ये हो पाता है नहीं हो पाता है। बट एक चीज तो अच्छी होती हुई नजर आ रही है, जो मार्केट शेयर था Tata Motors की गाड़ियों का वो 5% था, बट अभी वो 8% हुआ है। नंबर 3 पोजीशन पे ये मार्केट शेयर ऑलरेडी आ चुका है। नंबर 1 पोजीशन पे मारुति, नंबर 2 पोजीशन पे हुंडई, नंबर 3 पोजीशन पे now it is Tata Motors, number 4 position पे महिंद्रा एंड महिंद्रा ये गाड़ियां की गाड़ियां यहाँ पे नजर आती है। बट अगर मैं सिर्फ और सिर्फ ये यूटिलिटी व्हीकल्स की बात करता हूं या फिर passenger vehicles like Tiago and Altroz की हम बात करते हैं यहाँ पे, then the market share for these specific units जो आ, मतलब उनके साथ ही रिस्पेक्टिव कंपैरिजन होगा वैसे यूनिट्स का बाकी की गाड़ियों का, बाकी की कंपनीज की गाड़ियों का, आ, तो फिर जो मार्केट शेयर है वो डबल डिजिट टच कर चुका है। So utility vehicles and passenger vehicles, ये जो चार व्हीकल्स मैं आप लोगों के सामने बताया, तो वहां पे जो मार्केट शेयर है Tata Motors का वो डबल डिजिट टच कर चुका है। So these are very positive signs for the Tata Motors. This particular analysis was only and only focused on these passenger vehicles and not on their trucks and all those things. तो आप बोल सकते हो कि यार ये कैसा एनालिसिस है। तो यहाँ पे एक छोटा सा सब मतलब छोटा analysis, part analysis I wanted to present in front of you. तो मैं आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, वीडियो को शेयर भी कर सकते हो आप और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। सो InvestYadnya डॉट इन को विजिट कीजिए, वहां पे आप हमारे मॉडल पोर्टफोलियो, स्टॉकोमीटर प्लस या फिर एम एफ Yadnya को सब्सक्राइब कर सकते हो। बहुत सारा रिसर्च वहां पे हम अपलोड करके रखते हैं। It will be very helpful for you people to build your portfolio. तो मैं आशा करता हूं कि आप जरूर हमारी वेबसाइट InvestYadnya डॉट इन को विजिट करेंगे। तो ऐसे ही वीडियोस के लिए इस चैनल पर बने रहिए दोस्तों, और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। जय हिंद।